हेलो दोस्तों, मार्केट में लगातार गिरावट आ रही है। एक से एक mutual fund, large cap category के म्यूचुअल फंड को माइनस में जाता हुआ मैं देख रहा हूं। काफ़ी इन्वेस्टर जो है परेशान है कि यह गिरावट कब तक रहेगी, क्या आगे का रिजल्ट होने वाला है। तो आज मैं इसी टॉपिक को कवरेज करने वाला हूं। यह वीडियो आपके लिए इतना यूजफुल होने वाला है कि यूट्यूब पर ऐसा वीडियो आपको नहीं मिला होगा और शायद नहीं मिलेगा। तो काफ़ी रिसर्च और जानकारी को लेकर मैं आपके साथ हाजिर हूं और आज बात करने वाला हूं कुछ इंपॉर्टेंट म्यूचुअल फंड को लेकर आ गया हूं। और म्यूचुअल फंड जहां से लिस्टेड है, यानी आज सेंसेक्स और निफ्टी कितना गिरने वाला है, मार्केट का करेक्शन कब तक बना रहेगा, इस चीज़ पर भी मैं बात करने वाला हूं। और उसके बाद यह करेक्शन कितना परसेंट तक जा सकता है, यानी आपके म्यूचुअल फंड का जो गिरावट है वह कितना परसेंट तक जा सकता है, फिर उठेगा तो कितना परसेंट उठेगा और यह गिरावट कब तक रहेगी, मार्केट में हम बने रहें या अपना पैसा मार्केट से निकाल करके लॉस करके चले जाएं। तो इन सारी चीज़ों को मैं आज आपके साथ शेयर करने वाला हूं। आपको क्या करना है इसकी जानकारी के लिए इस वीडियो को अंत तक देखिएगा ताकि आपसे कोई चीज़ मिस्टेक नहीं हो। तो चलिए मैं सबसे पहले कुछ इंपॉर्टेंट टिप्स पर बात कर लेता हूं। देखिए, मैंने जैसे कहा कि आज का टॉपिक है market crash, और market crash में जो है निफ्टी फिफ्टी की बात किया जाए, यानी जहां पर म्यूचुअल फंड हो, स्टॉक हो, आईपीओ हो, जो भी कुछ है, सारा चीज वहीं पे लिस्टेड होता है। इंडिया में सिर्फ दो दुकान है शेयर बाजार के, जहां से हर चीज का कॉपरेट किया जाता है, हर चीज का संचालन किया जाता है। तो आज अगर बात किया जाए निफ्टी फिफ्टी का, तो निफ्टी फिफ्टी पिछले एक महीने में माइनस फाइव पॉइंट तिहत्तर परसेंट के गिरावट पर है। वहीं बैंक निफ्टी की बात किया जाए तो बैंक निफ्टी भी एक महीने में माइनस फाइव पॉइंट तीस परसेंट के गिरावट पर है। तो देखिए, म्यूचुअल फंड हो या स्टॉक हो, हर चीज़ का गिरावट इसी दो दुकानों से होता है। तो चलिए, आपने तो जान गया कि निफ्टी और बैंक निफ्टी में कितनी गिरावट है, लेकिन आज कुछ इंपॉर्टेंट म्यूचुअल फंड जिसको फाइव स्टार की रेटिंग मिली हुई है कस्टमर के तरफ से, अच्छा खासा रिटर्निंग भी दिया है, लेकिन इस गिरावट में उनकी परिस्थिति कैसी हो गई है, इस चीज़ पर भी हम चर्चा करेंगे। लेकिन उससे पहले आपको एक चीज़ और बता दूं कि कितना परसेंट तक मार्केट में गिरावट आने वाली है, किस म्यूचुअल फंड में अभी इन्वेस्ट करने का मौका है। तो देखिए, मेरे हिसाब से कितना गिरावट आएगा इसका आंकड़ा लगा पाना काफ़ी मुश्किल है, लेकिन है एक करेक्ट आंकड़ा मैं दे रहा हूं जिसके आसपास ही गिरावट होने वाली है। लेकिन उससे पहले चलिए हम देख लेते हैं कुछ इंपॉर्टेंट म्यूचुअल फंड को। तो देखिए, quant small cap fund five star का रेटिंग और स्मॉल कैप में सबसे सबसे बेहतरीन स्मॉल कैप, लेकिन उसकी भी परिस्थिति अगर देखा जाए तो पिछले एक महीना में minus six point eight zero percent गिरा हुआ है। तो आप समझ सकते हैं कि अच्छे अच्छे फंड की क्या स्थिति रही है। अब बात कर लेते हैं Mid cap category mutual fund का। तो यदि मिड कैप के सबसे बेहतरीन म्यूचुअल फंड को हमने लिया है तो वह है Motilal Oswal mid cap fund. लोग इसमें बात करते थे कि इसमें पैसा लगा के करोड़ों बनाया जा सकता है, लेकिन उसकी परिस्थिति ऐसी हो गई है कि एक महीने में माइनस एक पॉइंट सेवन सिक्स परसेंट यानी minus one point seven six percent की गिरावट आई है। लेकिन इस चीज़ को और समझ जाइए कि इसी में इसी में बाजी मारने का मौका है। ये चीज़ बहुत कम लोग बताएंगे और नए इन्वेस्टर जो होते हैं वो ऐसे ही ऐसे ही गिरावट में लॉस बुक करके चले जाते हैं, जिसका फ़ायदा जो टिकते हैं वही उठाते हैं। अब बात कर लेते हैं large cap category mutual fund का। तो देखिए Nippon India large cap fund जो है पिछले एक महीना में minus four point seven seven percent का गिरावट प्राप्त किया है। अब देखिए लार्ज कैप, लोग बोलता है कि लार्ज कैप में इन्वेस्ट करो काफ़ी सेव है, लेकिन लार्ज कैप की स्थिति आप देख लीजिए कि Nippon India large cap fund minus चार पॉइंट सेवन सेवन परसेंट का गिरावट हासिल किया है। अब बात कर लेते हैं भारत के भरोसेमंद एसबीआई का। तो मैं एसबीआई के एक बेहतरीन म्यूचुअल फंड को लिया हूं और वह है एसबीआई ब्लू चिप फंड। ये भी लार्ज कैप कैटेगरी में आता है, जिसका गिरावट माइनस पाँच पॉइंट थ्री फोर परसेंट है, यानी इस फंड में भी गिरावट देखने को मिली है। अब बात कर लेते हैं इंडेक्स फंड की। तो देखिए हमने एक बेहतरीन इंडेक्स फंड लिया है और वह है UTI Nifty fifty index index fund. तो यूटीआई निफ्टी 50 इंडेक्स फंड में भी एक महीने में minus five point eight zero percent की गिरावट आई है। तो आपको तो मैं पहले प्रूफ कर दिया कि कितना गिरावट कहाँ आई है, लेकिन अब समझ लीजिए कि ए, मार्केट में यानी स्टॉक मार्केट में अभी कितनी गिरावट आ सकती है। तो मैं अब आपको बता दूं कि अभी जो है लगभग पंद्रह परसेंट का गिरावट आ सकती है। ये मेरा आंकड़ा है कि अभी पंद्रह परसेंट तक का गिरावट आ सकती है। लेकिन अब आपको क्या करना है, एज ए इन्वेस्टर, जो इन्वेस्टर है उनको क्या करना है, तो देखिए यदि अब तो माइनस में चला गया है आपका, हो सकता है कि जो पैसा आपका प्रॉफिट बना होगा वो जो है अभी डाउन हो गया होगा, या यदि आप तुरंत लगाए होंगे तो आपका पैसा भी घट गया होगा। तो इस चीज़ में मैं यही कहना चाहूँगा कि आपको पेशेंस रखने की आवश्यकता है। यदि आप अभी निकल जा रहे हैं तो आप घाटा करके जाएंगे, हो सकता है मार्केट गिरे और गिरेगा, मैं मानता हूं मार्केट और गिरेगा, लेकिन यह मार्केट गिरने के बाद इतना उठता है कि जिसका कोई और अंत नहीं है। देखिए इससे पहले हमने कोविड का करेक्शन देखा है और कोविड के करेक्शन में मेरा इन्वेस्ट था एसबीआई के फोकस्ड इक्विटी फंड में। उससे पहले से हमने पैसा इन्वेस्ट किया हुआ था, लेकिन कोविड के समय हमने एक बार भी पैसा को जाकर नहीं देखा कि मेरे पैसे की क्या स्थिति है। इसका वजह क्या हुआ कि कुछ दिन के बाद जब क्रैक्स कोविड ख़त्म हो गई और फिर से मार्केट में उछाल आना जब शुरू हुआ, तो कुछ दिन के बाद मैंने जब अपने पैसे को देखा तो इन्वेस्ट के दो गुना पैसा मेरा बन चुका था, यानी हमने जो इन्वेस्ट किया था उतना हमको प्रॉफिट भी मिल गया था। तो मैं आपसे यही रिक्वेस्ट करना चाहूँगा कि इस तरह के करेक्शन में आपको परेशान होने की आवश्यकता नहीं है। मार्केट गिरता है और यही अपॉर्चुनिटी है मार्केट में पैसा बनाने की। यदि आप इन्वेस्ट करने का सोच रहे हैं तो कहाँ कर सकते हैं? तो मेरे हिसाब से अभी के डेट में आपको यदि इन्वेस्ट करना हो तो फ्लेक्सी कैप, मल्टी कैप, यानी फ्लेक्सी कैप और मल्टी कैप म्यूचुअल फंड में अभी आप इन्वेस्ट कर सकते हैं। लेकिन इन्वेस्ट सोच समझ कर कीजिएगा, मेरे तरफ से कोई रिकमेंडेशन नहीं है। लेकिन अभी स्मॉल कैप कैटेगरी के फंड के लिए सोचना ही नहीं है। स्मॉल कैप के लिए इसलिए नहीं सोचना है क्योंकि इस तरह के गिरावट में, कोरोना जैसे गिरावट में स्मॉल कैप की स्थिति काफ़ी गंभीर हो गई थी, जिसको उठाने में काफ़ी परेशानियां आई हुई थी। तो अभी यदि आप इन्वेस्ट करना चाहें तो फ्लेक्सी कैप, मल्टी कैप इस तरह के म्यूचुअल फंड में इन्वेस्ट कर सकते हैं। हाँ, थोड़ा यदि रिस्क ले सकते हैं तो आप लार्ज कैप, मिड कैप तक इन्वेस्ट कर सकते हैं। स्मॉल कैप में अभी इन्वेस्ट नहीं करना है। स्मॉल कैप में यदि इन्वेस्ट करने की मौका आएगा तो भी मैं आपको बताऊंगा। तो लगातार मार्केट के गिरने की वजह से काफ़ी लोग प्रॉफिट बुक कर लेते हैं, यानी काफ़ी लोग अभी मौका है इन्वेस्ट कर देते हैं और वो पैसा बना कर निकलते हैं। और ये सारा खेल जो है विदेश का है, विदेशों की तरफ से साजिश की गई है मार्केट के गिराने का, ताकि इंडियन मार्केट में तहलका मच सके। तो देखिए इस तरह के गिरावट होते रहते हैं और जो भी एक्सपर्ट लोग रिसर्च करते हैं कि ये हो जाएगा वो हो जाएगा, वैसा कुछ नहीं है। यदि आपको पैसा बनाना है तो इस तरह के करेक्शन से घबराना नहीं होगा, न कि आपको ऐसे ऐसे करेक्शन में लमसम इन्वेस्टमेंट करनी चाहिए। अच्छा फंड देख के इन्वेस्ट कर दीजिए, आप एक अच्छा पैसा बना पाएंगे। तो चलिए, हम तो आज market crash पर जो बात किए, यह वीडियो आपको कैसा लगा? वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक कर दीजिएगा, अपने दोस्तों का साथ शेयर कीजिए और यदि इस चैनल पर पहली बार आए हैं तो मैं रिक्वेस्ट करूंगा कि आप चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिए, ताकि इसी तरह की इंपॉर्टेंट वीडियो मैं हमेशा लाते रहता हूं। तो चलिए मिलेंगे अगले टॉपिक पर, तब तक के लिए जय हिंद।